हर्जस्रीवी देखरे सारे दर्षकांदा मैं हिमानी अजदी खवर भी स्वागत कर दिया वड़ी खवर यह है कि प्रकास सेंग वादल नू अमिशा सने होर कई हस्तिया ने श्रत दांजली दिती पंजाब दे पंचवर मुख मंत्री रह प्रकास सेंग बादल दिन नमित अन्ती मरदास इश्रत दांजली समागम आज पेंट बादल विच माता जस्वन्त कोर मेंबोरियल स्कूल विच होया समागम विच केंद्रे ग्रय मंत्री अमिशा, लोगसवा स्पीकर उप द्वरला, राकेश टिकैत, उप प्रकास चोटाला अते डेरा व्यास मुखी गुरिंदर सेंग टिलो सने होर कई हस्तिया पूंजिया इना तो इलावा हजारा लोका ने आपनी महभूब नेता नुशर्दा अंजली दिती एक गड्डा जो बागदल साब के जाने से सुन्यता जो पैदा हुई है मैं देख रहा हूँ लंबे अर्शे तक इसको भर पाना सब के लिए बड़ी मुश्किल हो बागदल साब के जाने से सिक पंथ ने अपना एक सच्छा सिपाही खोया है देश ने एक देश भक्त खोया है किसानों ने अपना सच्चा हमदर्द खोया है और धेर सारे रादनितिक जीवन के उच्च मानांकों ने मानांकों को सिद्ध करने वाले महापुरुष को खोया है इतना लंबा सारवजनिक जीवन सतर साल का सारवजनिक जीवन के बाद व्यक्ति चला जाए और पीछे कोई भी दुश्मन न हो ऐसा अजात सत्रु जैसा जीवन बादल साब के बिना कोई नहीं जी सकता यह मेरे मन से मैं मानता हूँ मैंने एक बार बादल साब को मिला हूँ जब भी मिला कुछ सीख पाकर गया जब भी मिला चेतना प्राक्ट करकर गया इन्होंने हमेशा सच्चा रास्ता दिखाने का प्रयास किया दल तो हमारे दो अलग थे परंटु हमेशा उन्होंने वो ही करहा जो मेरे दल के लिए भी सही था इतनी पारदरसिता के साथ रादनीतिक जीवन में सला देना ये महा मानव के सिवा कोई नहीं कर सकता पंजाब के लगातार विधान सभा में रहने वाले सदस्य सबसे ज्यादा रहने वाले सदस्य बादल साप रह सबसे ज़्यादा चुनावी राजनीती में भारत में जन प्रितिनीती रहने का रेकोर्ड भी बादल साप का है पांच बार पंजाब के मुख्य मंत्री बने और मैं रेकोर्ड के आधार पर कह सकता हूँ नए पंजाब की नीव डालने का काम स्री प्रकाश सिंग बादल ने किया सरदार प्रकाश सिंग बादल के जाने के साथ ही भाईचारे का सरदार चला गया पूरा जीवन हिंदू सिख एक्ता के लिए पूरा जीवन उन्होंने समर्पित किया रादनिती में कई विरोध जिलने के बावजूद सबको एक जूट रखने के लिए बादल साब हमेशा प्रयास सिल रहे अभी सरदार सुकबीर जी बता रहे थे बादल गाउं में मंदिर भी बादल साब का बनाया हुआ है मस्जीद भी बादल साब की बनायी हुए है और गुरुद्वारा भी बादल साब का बनाया हुआ है साथ चर्थ में ऐसे व्यक्ति को दिया लेकर भी ढूंडेंगे तो देश के रादितिक जीवन में सामाजिक जीवन में कभी भी नहीं मिल पाएगा 1970 से लेकर आज तक जब भी देश के लिए खड़ा होने का मौका आया बादल साब ने कभी पीट नहीं है सारवजनिक जीवन में सबसे लंबा समय जैल के अंदर रहकर सिधान्तों के लिए पंत के लिए संगर्ष करने वाला कोई व्यक्ति था तो सरदार प्रकाज सिंग बादल थी इमर्जन्सी की बात हो मैं तो बहुत छोटा बच्चा था मगर मेरे पार्टी के बड़ों से मैंने सुना था प्रकाज सिंग बादल अकाली दर में चट्टान की तरह इमर्जन्सी के खिलाब खड़े रहे लोकतंत्र की रक्षा के लिए, कारगिल युद हो, कोई भी लडाई हो, या अर्तांकवाद की परचाई हो, हर जगे पे बादल साब ने आस्मान जितने उंचे व्यक्तितों को धाल की तरह देश के हितों के साथ खड़ा पाया। बादल साब का जाना समुचे देश के लिए बहुत बड़ी खशती है। सर्दार सुकबीर और बिबी हर्व सिमरत जी के लिए नहीं, पूरे देश के लिए खशती है और मेरे जैसे सारवजनिक जीवन के कई कारेकरताओं के लिए भी अपूनिय खशती है। आज दसम गुरु के चरणों में मैं यही प्राथना करना चाहता हूँ कि बादल साब के जीवन से हम सब प्रेणा ले और उन्होंने जिस रास्ते पे चलने की सीख दीती, उस रास्ते पर चलने की वाहे गुरु हम सब को सकती दे। सुभाई सुखबिर बादल और बीबी हरस्मरत बेन को मैं इस अपून अक्सिती के लिए मन पुर्वक दुख व्यक्त करता हूँ और बादल साब के सारे अनियाईों के लिए भी मेरे मन में जो भाव है इसको व्यक्त करने के लिए मैं आया हूँ अंत में बादल साब को मेर बात को समाप्त करता हूं वाहे गुरुजी का खाल साव वाहे गुरुजी की फते